नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। आदित्य चोपड़ा की फिल्म पठान का पूरी दुनिया में डंका बज रखा है। कमाई के मामले में पठान ने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ डाले हैं। इतना ही नहीं, आदित्य चोपड़ा ने एक बहुत बड़ा काम किया है। उन्होंने शाहरुख और सलमान खान को एक साथ बड़े पर्दे पर लेके आए हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है। शाहरुख खान की पठान में सलमान खान ने कैमियो किया था। फिल्म में सलमान खान ने शाहरुख से कहा था कि वो बहुत बड़े मिशन पर जा रहे हैं, जिसमें सलमान को पठान यानी कि शाहरुख की मदद की जरूरत पड़ने वाली है। इस बीच Tiger 3 की शूटिंग को लेकर एक रिपोर्ट सामने आई है, जिसमें ये बताया गया है कि शाहरुख खान Tiger 3 में एक बड़े एक्शन सीक्वेंस के लिए 7 दिनों तक शूटिंग करने वाले हैं। मीडिया से बातचीत करते हुए वाईआरएफ के करीबी ने कहा, वाईआरएफ की स्पाई यूनिवर्स की अगली फिल्म यानी कि Tiger 3 में जब पठान और टाइगर फिर से मिलेंगे तो कुछ ऐसा जरूर होगा जिसके बारे में किसी ने सोचा ना हो। दर्शकों ने पठान में शाहरुख और सलमान को एक साथ देखा और पसंद भी किया। अब लोग ये जानने के लिए बेताब होते दिख रहे हैं, Tiger 3 में पठान और टाइगर की फिर से मुलाकात को लेकर आदित्य चोपड़ा और निर्देशक मनीष शर्मा के दिमाग में क्या चल रहा है। शाहरुख अप्रैल के अंत में मुंबई में 7 दिनों के लिए Tiger 3 की शूटिंग करने जा रहे हैं और उनके लिए भी ये लम्हा बेहद रोमांचक होने वाला है। सूत्र ने आगे बताया, सच तो ये है कि 7 दिनों में इस सीक्वेंस की शूटिंग की जाएगी, जिसे देखकर लगता है कि इसे दर्शकों के लिए विजुअल डिलाइट बनाने के लिए कोई बड़ी योजना तैयार की गई है। दर्शकों ने पठान में जो देखा है उसके बाद से उनकी उम्मीदें आसमान छू रही हैं और फिल्म मेकर्स भी इस बात से अच्छी तरह वाकिफ हैं। इसलिए हमें ये मान लेना चाहिए कि यशराज फिल्म्स और मनीष शर्मा पठान और टाइगर के बीच इस सीन को भारतीय सिनेमा का सबसे यादगार सीन बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। बताते चले कि Tiger 3 में सलमान खान के अलावा कैटरीना कैफ भी नजर आने वाली हैं। वहीं इमरान हाशमी फिल्म में विलन का किरदार निभाने वाले हैं। फैंस इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि Tiger 3 बॉक्स ऑफिस पर कैसा परफॉर्म करती है, क्या Tiger 3 पठान का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी, ये देखना होगा जब Tiger 3 रिलीज होगी। और इसी तरह की एंटरटेनमेंट जगत की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ।